जिले के सरसोत गाम में रविवार को आतेजवाजी बनाते समय एक कच्छे मकान में विसपोट हो गया इस घटना में जहां आतेजवाजी बना रहे तीन लोग बुरी तरह से जुलस गए वहीं विसपोट से कच्छे मकान की छट उड़ गए खैनों के लाज के लिए जिलास पता शिपोरी में भड़ती करा गया है बता जा रहा है कि गाहों के बीच में कई सालों से अवे दुरूप से हातेजवाजी बनाने का काम किया जा रहा था लेकिन पुलिस और प्रिशासन ने इस और कोई ध्यान नहीं दिया जिसके कारण आज बड़ा हासा हो गया विस्पोर्ट के सुष्णा मिलने पास दिर्सो अथाना पुलिस और प्रिशासने का दिकारी मोखे पर पहुच गये हैं मौनु नामदेव शिप पुरी कर कर दिया है तो अनार हो मेरता बनाते हैं तो अनार हो मेरता बनाते गे अच्छु मिलने प्रिशासने के सब्सक्राइए हैं बनाते हैं यह अनार बढ़ ज़ा है और लाइट जोड़ यह लाइट के जा गए थी लाइट के था तार शौने से उससे मसाले में परेजर गए जी क्या नाम बहुत है यहां के स्थानी सर्पंच हैं जिस सरे जहां जो आसा हुआ था धमाका हुआ था क्या कैसी के आवाज आई और पहली द्रश्टी में क्या कुछ लगा आपको एक दम ऐसा लगा कि कोई बड़ा धमाका हुआ है बिस्पोर्ट हुआ है जैसे जानकारी मिली आवाज आई तो मैं तुरंट यहां उपस्तित हुआ सभी ग्रामबासी उपस्तित हुए और सभी ने अपनी तरफ से जितनी भी मदद बनी लोगहां निकाल है और पानी बगए निकाल की अपना पानी बगएरा सब तरीके से ढला रोर संबंद्धित थानफ़र्बार्दी जी को भी अव्गत कर में आया जिसमें कुछ लोग गाहिल हुए है क्या सर पूरा गटना क्रम है और कितने लोग गाहिल हुए है और कैसे हुआ है सरासा गटना क्रम के बारे में यह मालू पड़ा है कि बारा बजे के करीब यहां कोई गटना स्पोर्ट की हुई थी जो सूचना महरे साना परवाजी सिर्फवत को मिली तो वो तत्काल मौंके पे आ गए थे यहां पे उन्होंने आ करके अपने ग्रामवासियों के द्वारा और यहां पे जो सरपंच हैं विपिन शर्माजी उन लोगों के सहयोग से गायलों को तत्काल ही प्राइबिट गाड़ी से अस्पताल बेजा गायलों में जो घर के मकान मालिक हैं इरसाद और इस सुफान उनका बेटा आकास इसकी उम्र लगवक्त अच्छी साल होगी और बेटी नेहा 20 साल उसकी उम्र है उन नेहा का बेटा सुफान नेहा का नहीं वो बड़ी बनका है तो इन लोगों के कुछ जलने से इसमें घाव हुए हैं बर्निंग के सुपरफीसियल टाइप की बर्निंग है कोई ज्यादा गेहरे घाव नहीं है यहां पर लगवग दो कट्टों में हात्तिसवाजी कुछ बनना हुआ जैसे सुतलीवं टाइप के और यह सब सामान था इसको फायर विग्रे आगे बैदानिक कारवाई यहां चल रही है इसकोटा के दिने उमकैन तरगत बैदानिक कारवाई अभी की जा रही है